हालो माई देर दोस्त हैं मैं सुझीत कुमार कंसल राप तो मैं तेश्टे ना इस पेसली तो आई वोप आप लोग अच्छे होंगे तो चलिए आज क्या टॉपिक है वो फ्लॉटर्स यानि हाउ टू कंस फ्लॉटर्स हमारी आखों में फ्लॉटर्स कैसे आता है तो हम लोग ज जैसे ही आकर रेटिना या क्लॉंप से परती है वो क्या होता है परदे पर परचाई के जैसा बना देती है जो हमें एक सैडू या फ्लॉटर्स के जैसा दिखाई देता है आस्मान में कीरे जाले के तरह मसूद होता है जब भी हम इसे देखना के कोशिस करते हैं तो एकदम स घृर्ध के किरेट होने लगता है अगर मैइरटिक है यानि माइनस का नमबर ज्यादा थो भी बेटर् hainux के परदें में बसक्रें words घ्रará sing and से कारण infection, inflammation और अचालक से फ्लोटर आने लगता है कब फ्लोटर नोर्मल है और कब डेंजर से यह जानना बहुत जरूरी है आपके आखों में एकदम से बहुत सारे फ्लोटर फ्लासेस आना सुरू हो जाए आखों के सामने परदा या या परचाही जैसा दिखे रेटीना तो या डिटेजमेंट भी हो सकता है लाइनिंग दिखे तो एक खतरनाक हो सकता है तो चलिए हम लोग जानते है बैट एन वाच यानि बैट एन वाच क्या होता है जो फ्लोटर आपके आखों में बन गया वह गरिवेटी के बज़े से नीचे सेटलमेंट हो जाते है कुछ टाइ निचे साथ बड़ी एडाप्ट या एक्सेपट कर लेता है कि हमारी आखों में जो फ्लोटर से लेकिन इसे देखना जर्वत नहीं है तो ताइम के साथ यह क्या होता है धीरे-धीरे बंध हो जाता है दिखेना धीरे-धीरे कम हो जाता है या खत्म हो जाता है और चलिए हम अब दो करते हैं चोटे चोटे टुक्रों में इसके कारण हमारी आखों में स्प्राइबंट हो जाता है या तांग के साथ बड़ी कर लेता इक्सक्रेक करनेता कि इस को देखना अवस्चक नहीं है तो इसी तरह आकों से समंधित वीडियो देखने के लिए आप मैंने चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको लिट्रिफिकेशन मिलता रहे और किसी भी वीडियो के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं